C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षा साथ की गनित की पाठ्य पुस्तक का ध्वनी पाठ अध्याए दो भिन एवं दशमलव प्रिष्ठ उन्तीस दो दशमलव एक भूमिका आपने पिछली कक्षाव में भिन एवं दशमलव के बारे में अध्ययन किया है भिन्नों के अध्ययन में हम उचित भिन, विशम भिन, मिश्रित भिन और भिन्नों के योग एवं व्यवकलन के बारे में चर्चा कर चुके हैं हमने भिन्नों की तुलना, तुल्य भिन्न, भिन्नों को संख्या रेखा पर निरुपित करना और भिन्नों को क्रम बध करना के बारे में भी अध्ययन किया है दशमलवों के अध्ययन में हम उनकी तुलना, संख्या रेखा पर उनका निरुपन और उनका योग एवं व्यवकलन के बारे में चर्चा कर चुके हैं अब हम भिन्नों एवं दशमलवों के गुणन एवं भाग के बारे में अध्ययन करेंगे दो दशमलवदो भिन्नों के बारे में आपने कितनी अच्छी तरहा अध्ययन किया है उचित भिन्न वह भिन्न होती है जो संपूर्ण के एक भाग को निरूपित करती है क्या साथ बटा चार एक उचित भिन्न है इसके अंश अथवाहर में कौन बड़ा है विशम भिन्न संपूर्ण एवं उचित भिन्न का संयोजन होता है क्या साथ बटा चार एक विशम भिन्न है यहां अंश अथवाहर में कौन बड़ा है विशम भिन्न साथ बटा चार को एक तीन बटा चार के रूप में लिखा जा सकता है यह एक मिश्रित भिन्न है, क्या आप उचेत, विशम एवं मिश्रित भिन्न में से प्रत्येक के पांच उदाहरण लिख सकते हैं? उदाहरण एक, तीन बटा पांच के पांच तुल्य भिन्न लिखिये हल तीन बटा पांच के तुल्य भिन्नों में से एक तीन बटा पांच बराबर तीन गुणा दो बटा पांच गुणा दो बराबर छे बटा दस है शेश चार तुल्य भिन्न आप स्वयम ग्याद कीजिए प्रिष्ठ तीस उदाहरण दो रमेश ने एक प्रश्णावली का दो बटा साथ भाग हल किया जबके सीमा ने उस प्रश्णावली का चार बटा पांच भाग हल किया ग्याद कीजिए के दोनों में से किसने कम भाग हल किया हल यह ग्याद करने के लिए किसने प्रश्णावली का कम भाग हल किया आईए दो बटा साथ और चार बटा पांच की तुलना करते हैं इनको समान भिन्नों में परिवर्तित करने पर हम पाते हैं दो बटा साथ बराबर दस बटा पैंटीस चार बटा पांच बराबर अठाइस बटा पैंटीस क्योंके दस अठाइस से छोटा है इसलिए 10 बटा 35, 28 बटा 35 से छोटा है अतह 2 बटा 7, 4 बटा 5 से छोटा है रमेश ने सीमा की तुलना में कम भाग हल किया उदाहरण 3 समीरा ने 3 एक बटा 2 किलो सेब और 4 तीन बटा 4 किलो संत्रे खरीदे समीरा द्वारा खरीदे गए फलों का कुल भार कितना है हल फलों का कुल भार बराबर 3 एक बटा 2 जमा चार तीन बटा 4 किलो बराबर 7 बटा 2 जमा उननीस बटा 4 किलो बराबर 14 बटा 4 जमा उननीस बटा 4 किलो बराबर 33 बटा 4 किलो बराबर आठ एक बटा चार किलो है उदाहरन चार सुमन प्रति दिन पांच दो बटा तीन घंटे पढ़ती है वह अपने इस समय में से दो चार बटा पांच घंटे विज्ञान और गणित में लगा देती है दूसरे विशेयों के लिए वह कितना समय लगाती है हल सुमन के अध्ययन का कुल समय बराबर पांच दो बटा तीन घंटे बराबर सत्रह बटा तीन घंटे सुमन द्वारा विज्ञान एवं गणित में लगाया समय बराबर दो चार बटा पांच बराबर चौदह बटा पांच घंटे प्रिष्ट इकत्तिस अतह उसके द्वारा दूसरे विशयों में लगाया गया समय बराबर 17 बटा 3, घटा 14 बटा 5 घंटे, बराबर 17 गुणा 5 बटा 15 घटा 14 गुणा 3 बटा 15 घंटे, बराबर 85 घटा 42 बटा 15 घंटे, बराबर 43 बटा 15 घंटे, बराबर 23 बटा 15 घंटे प्रश्नावली दो दशम लवेग, एक, हल कीजिये, एक, दो घटा तीन बटा पांच, दो, चार जमा साथ बटा आठ, तीन, तीन बटा पांच जमा दो बटा साथ, चार, नौ बटा ग्यारह हैं घटा, चार बटा पंदरह है, पांच, साथ बटा दस, जमा दो बटा पांच, जमा तीन बटा दो, छे, दो दो बटा तीन, जमा तीन एक बटा दो, साथ, एक बटा दो, घटा, तीन, पांच बटा आठ, दो, निम्नलिखित को अवरोही क्रम में रखिये, एक दो बटा नौ, दो बटा तीन, आठ बटा इककीस, दो एक बटा पांच, तीन बटा साथ, साथ बटा दस तीन, एक जादूई वर्ग में प्रतेक पंक्ती, प्रतेक स्तंभ एवं प्रतेक विकरण की संख्याओं का योग समान होता है क्या यह एक जादूई वर्ग है, चार बटा ग्यारा है, नौ बटा ग्यारा है, दो बटा ग्यारा है, तीन बटा ग्यारा है, पांच बटा ग्यारा है, साथ बटा ग्यारा है, आठ बटा ग्यारा है, एक बटा ग्यारा है, छे बटा ग्यारा है प्रफम पंक्ति के अनुदेश 4 बटा 11, जमा 9 बटा 11, जमा 2 बटा 11, बराबर 15 बटा 11 4. एक आयता कार खागज की लंबाई 12 एक बटा 2 सेंटीमीटर और चोडाई 10 दो बटा 3 सेंटीमीटर है खागज का परिमाप ग्याद कीजिए 5. दी हुई आक्रिती में एक त्रिभुज A, B, E, दो आयत B, C, D, E का परिमाप ग्याद कीजिए किसका परिमाप ज्यादा है? यहां एक आक्रिती दी हुई है जिसमें A, B का माप 5 बटा 2 cm है A, E का माप 3 3 बटा 5 cm है, B, E का माप 2 3 बटा 4 cm है और E, D का माप 7 बटा 6 cm है 6. सलील एक तस्वीर को किसी फ्रेम यानि चौकट में जड़ना चाहता है तस्वीर 7 3 बटा 5 cm चौड़ी है चौकट में उचित रूप से जड़ने के लिए तस्वीर की चौड़ाई 7 3 बटा 10 cm से ज्यादा नहीं हो सकती तस्वीर की कितनी काट छांट खी जानी चाहिए प्रिष्ट 32 7. रीतु ने एक सेब का 3 बटा 5 बटा 5 बटा खाया और शेश सेब उसके भाई सोमू ने खाया सेब का कितना भाग सोमू ने खाया किसका हिस्सा ज्यादा था कितना ज्यादा था 8. माइकल ने एक तस्वीर में रंग भरने का कार्य 7 बटा 12 घंटे में समाप्त किया वैभव ने उसी तस्वीर में रंग भरने का कार्य तीन बटा चार घंटे में समाप्त किया। किसने ज्यादा समय कार्य किया। यह समय कितना ज्यादा था। 2.3 भिन्नो का गुणन आप जानते हैं कि एक आयत का क्षेतर फ़ल कैसे ग्याद किया जाता है। यह लम्बाईy गुणा चौड़ाई के बराबर होता है। यदि किसी आयत की लम्बाई एवं चौड़ाई क्रम शह साथ सेंटी मीटर और चार सेंटी मीटर है, तो इसका क्षेतर फ़ल क्या होगा। इसका क्षेत्र फल 7 गुणा 4 बराबर 28 वर्ग सेंटीमीटर होगा। यदि आयत की लंबाई एवं चौडाई ख्रमशह 7 एक बटा 2 सेंटीमीटर एवं 3 एक बटा 2 सेंटीमीटर है, तो इसका क्षेत्र फल क्या होगा? आप कहेंगे कि यह साथ एक बटा 2 गुणा 3 एक बटा 2 बराबर 15 बटा 2 गुणा 7 बटा 2 वर्ग सेंटीमीटर है, संख्याएं 15 बटा 2 और 7 बटा 2 भिन्य हैं, दिये हुए आयत का क्षेत्र फल ग्याद करने के लिए यह ग्याद करना आवश्चक है कि भिन्यों को गुणा कैसे किया जाए, हम अब इसे सीखेंगे. 2 दशमलव 3 दशमलव 1 एक भिन्य का पूर्ण संख्या से गुणन 22 तरफ आकरिती 2 दशमलव 1 में दी हुई तस्वीर को देखिए, प्रत्य एक छायांकित यानी शेड़िट भाग वृत्त का एक चाथाई भाग है, दो चायांकित भाग मिलकर वृत्त के कितने भाग को निरुपित करेंगे, ये एक बटा चार जमा एक बटा चार बराबर दो गुणा एक बटा चार को निरुपित करेंगे. आकृती 2.1 यहां दो वृत्त दिये गए हैं जिसमें प्रत्येक वृत्त में एक बटा चार भाग चायांकित है दो चायांकित भागों को संयोजित करने पर हम आकृती 2.2 को प्राप्त करते हैं आकृती 2.2 का चायांकित भाग वृत्त के किस भाग को निरुपित करेगा यह वृत्त के दो बटा चार भाग को निरुपित करता है आकृती 2.2 यहां तीन वृत्त दिये गए हैं जिसमें दो वृत्त में दो बटा चार भाग चायांकित है प्रिष्ठ 33 इस प्रकार हम कह सकते हैं कि आकृती 2.1 के चायांकित टुकडे मिलकर आकृती 2.2 के चायांकित भाग के समान हैं, अर्थात हमें आकृती 2.3 प्राप्त होती है आकृती 2.3 यहां प्रत्येक दो वृत्त के एक बटा चार चायांकित भाग मिलकर एक वृत्त के दो बटा चार चायांकित भाग बनाते हैं अत्वा दो गुणा एक बटा चार बराबर दो बटा चार क्या अब आप बता सकते हैं कि आकृती 2.4 किसे निरुपित करेगी? आकृती 2.4 यहां प्रत्येक तीन वर्ग के एक चौथाई भाग चायांकित हैं जो के मिलकर एक वर्ग का तीन चौथाई भाग बनाता है और आकृती 2.5 किसे ने रुपित करेगी आकृती 2.5 यहां तीन वर्ग दिये गए हैं प्रत्येक वर्ग नौ भागों में विभाजित है जिसमें से दो भाग चायांकित हैं अब ये तीन वर्ग मिलकर एक वर्ग बनाते हैं जिसमें छै बटा नौ भाग चायांकित है आईए अब हम तीन गुणा एक बटा दो ग्यात करते हैं तीन गुणा एक बटा दो बराबर एक बटा दो जमा एक बटा दो जमा एक बटा दो बराबर तीन बटा दो हम यह भी पात्ते हैं एक बटा दो जमा एक बटा दो जमा एक बटा दो बराबर एक जमा एक बटा दो बराबर तीन गुणा एक बटा दो बराबर तीन बटा दो इसलिए तीन गुणा एक बटा दो बराबर तीन बटा दो इसी प्रकार दो बटा तीन गुणा पांच बराबर दो गुणा पांच ब बराबर डाश, क्या आप बता सकते हैं, 3 गुणा 2 बटा 7 बराबर डाश, 4 गुणा 3 बटा 5 बराबर डाश, प्रिष्ठ 34, अभी तक हमने जितनी भिन्नों की चर्चा की है, अर्थात 1 बटा 2, 2 बटा 3, 2 बटा 7 और 3 बटा 5, वे सभी उचित भिन्न हैं, विशम भिन्नों के लिए भी हमारे पास है, 2 गुणा 5 बटा 3 बराबर, 2 गुणा 5 बटा 3 बराबर 10 बटा 3, प्रयास कीजिए, 3 गुणा 8 बटा 7 बराबर डाश, 4 गुणा 7 बटा 5 बराबर डाश, अथह, किसी पूर्ण संख्या को, किसी उचित अथवा विशम भिन्न से गु भिन्न के अंश के साथ गुणा करते हैं, और भिन्न के हर को अपरिवर्थित या समान रखा जाता है, प्रयास कीजिए, एक, ग्यात कीजिए, ए, 2 बटा 7 गुणा 3, बी, 9 बटा 7 गुणा 6, सी, 3 गुणा 1 बटा 8, दी, 13 बटा 11 गुणा 6, यदि गुणन फल एक विशम भिन्न है, तो इसे मिश्रित भिन्न के रूप में व्यत्त कीजिए, दो, दो गुणा 2 बटा 5 बराबर 4 बटा 5 को सचित्र निरुपित कीजिए, प्रयास कीजिए, ग्यात कीजिए, एक, पांच गुणा 2 तीन बटा 7, दो, एक, चार बटा 9 गुणा 6, किसी मिश्रित भिन्न को एक पूर्ण संख्या से गुणा करने के लिए सर्वप्रथम मिश्रित भिन्न को विशम भिन्न में परिवर्तित कीजिए और तब गुणा कीजिए, इसी लिए तीन गुणा 2 पांच बटा 7 बराबर तीन गुणा 19 बटा 7 बराबर 57 बराबर 8 एक बटा 7, इसी प्रकार दो गुणा 4 दो बटा 5 बराबर दो गुणा 22 बटा 5 बराबर डैश, भिन्न प्रचालक का के रूप में, आकृती 2.6 को देखिए, दो वर्ग पूरी तरह से समरूप हैं, प्रतेक चायांकित ठुकड़ा एक के एक बटा दो को निरुपित करता है, इसलिए दोनों चायांकित ठुकड़े मिलकर दो के एक बटा दो को निरुपित करते हैं, दो चायांकित एक बटा दो भागों को संयोजित कीजिए, एक बटा दो गुणा दो बराबर एक के रूप में भी प्राप्त कर सकती हैं. आक्रिती दो देशम लवच्छे यहां दो वर्ग दिये गए हैं. प्रत्य वर्ग का एक बटा दो भाग चायांकित है. ये दोनों चायांकित भाग मिलकर एक पूरा वर्ग बनाती हैं. एक बटा दो बराबर एक बटा दो गुणा दो बराबर एक. आक्रिती दो दशम लवसात के सम रूप वर्गों को देखिए. प्रत्य एक चायांकित टुकडा एक के एक बटा दो भाग को निरुपित करता है. इसलिए तीन शायांकित टुकडे मिलकर तीन के एक बटा दो भाग को निरुपित करते हैं तीन शायांकित भागों को संयोजित कीजिए यह एक एक बटा दो अर्थात तीन बटा दो को निरुपित करता है इसलिए तीन का एक बटा दो तीन बटा दो है और एक बटा दो गुणा तीन बराबर तीन बटा दो अतहा तीन का एक बटा दो बराबर एक बटा दो गुणा तीन बराबर तीन बटा दो इस प्रकार हम देखते हैं के का गुणन को निरुपित करता है आकरिती दो दशमलव साथ यहां तीन वर्ग दिये गए हैं प्रत्येक वर्गत का एक बठा दो भाग चायांकित है इन तीनों चायांकित भागों को मिला कर एक पूरा वर्ग और एक बठा दो वर्गत बनता है फरीदा के पास बीस कंचे हैं रेश्मा के पास फरीदा के कंचुं का एक बठा पांच है रेश्मा के पास कितने कंचे हैं? जैसा के हम जानते हैं का गुणन को दर्शाथा है इसलिए रेश्मा के पास एक बटा पांच गुणा बीस बराबर चार कंचे हैं इसी प्रकार हम पाते हैं के सुलह का एक बटा दो 1 बटा 2 गुणा 16 बराबर 16 बटा 2 बराबर 8 है प्रयास कीजिए क्या आप बता सकते हैं कि 1 दस का 1 बटा 2 2 सुलह का 1 बटा 4 3 पचीज का 2 बटा 5 क्या है उदाहरन 5 40 विद्यार्थियों की एकक्षा में कुल विद्यार्थियों की संख्या का 1 बटा 5 अंग्रेजी पढ़ना पसंद करते हैं। 3. कुल विद्यार्थियों की संख्या का कितना भाग यानि फ्राक्षन विज्ञान पढ़ना पसंद करता है। 4. प्रिष्ट 36 हल कक्षा के कुल विद्यार्थियों की संख्या बराबर 40 1. इन में से कुल संख्या का 1 बटा 5 अंग्रेजी पढ़ना पसंद करती हैं। अथह अंग्रेजी पढ़ना पसंद करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 40 का 1 बटा 5 बराबर 1 बटा 5 गुणा 40 बराबर 8 है। 2. स्वयम प्रयास कीजिए। 3. अंग्रेजी एवं गणित पसंद करने वाले विद्यार्थियों की संख्या बराबर 8 जमा 16 बराबर 24 है, अथह विज्ञान पसंद करने वाले विद्यार्थियों की संख्या बराबर 40 घटा 24 बराबर 16 है, अथह वान्षित भिन 16 बटा 40 है. अभी आप सुन रहे थे कक्षा साथ की गणित की ध्वनी पाठ्य पुस्तक कारिक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश वाचन्स्वर गौरव मार्वा तक्नीकी समन्वयक बतिलैंग लिंगडो तक्नीकी सहायक मयंक कुमार निर्माण सहयोग सौम्या मलिक निर्देशन वनिर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत